नमस्कार, आप देख रहे हैं कुरुक्षेत्र, मैं हूं सौरभ शर्मा, आप सबका बहुत स्वागत है। राजनीतिक हलकों में हर तरफ कर्नाटका चुनाव में कांग्रेस पार्टी की बंपर जीत, बीजेपी की हार, 2023 से लेकर 2024 तक इसके सियासी संदेश, नफा नुकसान, बस इसी की चर्चा है। कोई कह रहा है मोदी का ग्राफ डाउन हो गया है, राहुल गांधी बम बम हैं और 2024 का चुनाव डन है। इन सब के बीच प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज रोजगार मेले में इकहत्तर हजार लोगों को नियुक्ति नियुक्ति पत्र बांट रहे थे। इसको लेकर भी पॉलिटिक्स हुई है, लेकिन वो बाद में। प्रधानमंत्री ने आज सबका ध्यान दिलाया आज की तारीख पर, 16 मई। ऐसा क्या खास है इस तारीख में? मोदी ने याद दिलाया कि यह 16 मई वही तारीख है जब आज से 9 साल पहले 2014 में लोकसभा चुनाव के नतीजे आए थे और उसके बाद उनकी लीडरशिप में बीजेपी की सरकार बनी थी। और इन 9 सालों में देश ने क्या-क्या प्रगति की, देश कैसे विकसित राष्ट्र बनने की राह पर है, प्रधानमंत्री ने इसको लेकर कई बातें की, कई दावे किए। लेकिन इस सब का पॉलिटिकल मैसेज ये है कि कर्नाटका की ये करारी हार कहीं से भी नरेंद्र मोदी पर हावी दिखाई नहीं दे रही है, कम से कम पब्लिकली तो वो ऐसा नहीं दिखा रहे। और उनकी पार्टी में अगर कहीं कोई नकारात्मकता आई भी है तो वो ये संदेश दे रहे हैं कि निराश मत हो, अपना वो सुनहरा पल याद करो और लग जाओ अगली चुनौती को पार करने के लिए। ये नरेंद्र मोदी की बात थी। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस पार्टी और विपक्ष का विमर्श भी बिल्कुल साफ होता दिखाई दे रहा है। कर्नाटका की हार का संदेश पूरे देश में फैलाओ, इसे मोदी की हार बताओ, बताओ कि मोदी अजय नहीं है। 2014 2019 बीती बात हो गई, 24 नया खेल है और ये खेल हम पलटेंगे। अब इसमें किसका कॉन्फिडेंस बोल रहा है और किसका ओवर कॉन्फिडेंस, इसी पर आज की कुरुक्षेत्र की बहस होगी। पहले एक छोटी सी रिपोर्ट। आज से 9 साल पहले 16 मई 2014 लोकसभा चुनाव का नतीजा आया, भारत जीत गया। नरेंद्र मोदी का ये ट्वीट इतिहास में दर्ज हो गया। केंद्र में बीजेपी की सरकार बनी, नारा गूंजा, अच्छे दिन आएंगे। आज 9 साल बाद फिर 16 मई की तारीख है। आज प्रधानमंत्री ने फिर इस तारीख को याद किया।
आज का दिन एक और वजह से बहुत विशेष है। नौ साल पहले आज के ही दिन 16 मई को लोकसभा के चुनाव के नतीजे आए थे।
तब पूरा देश उत्साह, उमंग और विश्वास से झूम उठा था। सबका साथ, सबका विकास के मंत्र के साथ कदम बढ़ाने वाला भारत आज विकसित भारत बनने के लिए प्रयास कर रहा है।
कर्नाटका चुनाव के बाद प्रधानमंत्री को हार याद नहीं है, 2014 की जीत याद है और याद है 2024 का टारगेट। कांग्रेस कह रही है कर्नाटका में बीजेपी की हार नहीं हुई, बल्कि सीधे प्रधानमंत्री मोदी की हार हुई है। मोदी मैजिक खत्म हो चुका है, मोदी का तिलिस्म टूट चुका है, भ्रमजाल खत्म हो चुका है। लेकिन मोदी क्या कर रहे हैं? मोदी लोगों को रोजगार मेले में अपॉइंटमेंट लेटर बांट रहे हैं, बिल्कुल एक सामान्य दिन की तरह। कर्नाटका में कांग्रेस पार्टी जीती, उसे खुश होने का अधिकार है, खुशी बनती भी है। जाहिर है कांग्रेस कार्यकर्ताओं का मनोबल और जोश हाई है। बीजेपी को झटका लगा है, लेकिन याद कीजिए 2018 खत्म होते होते बीजेपी के लिए कितने लोगों ने मरसिए पढ़ दिए थे। एक साल के अंदर अंदर कर्नाटका, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ जैसे बड़े-बड़े चुनाव बीजेपी हार चुकी थी। लेकिन 2019 आया तो मोदी की 2014 से भी बड़ी जीत हुई। प्रशांत किशोर यही याद दिला रहे हैं।
कर्नाटक में ऐसा हुआ इसलिए कल होकर लोकसभा में भी ऐसा होगा, या उत्तर प्रदेश में भाजपा जीत गई इसलिए भाजपा ही जीतेगी, ये बातें नहीं है। लोग उत्साह में, जो कार्यकर्ता है, जो पार्टी के नेता है, वो उत्साह में इन चीजों को आगे बढ़ाकर बोलते हैं। जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के संदर्भ में ये कहा था तो भी गलत है, और आज अगर कांग्रेस के समर्थक कर्नाटक के संदर्भ में बोल रहे हैं तो मेरा उनको इतना ही सुझाव, बिन मांगा सुझाव है कि आप बहुत ज्यादा उत्साहित न हो।
प्रशांत किशोर बीजेपी और कांग्रेस दोनों को आईना दिखा रहे हैं। बहरहाल इस वक्त की बड़ी खबर जो कर्नाटका के सीएम चेहरे को लेकर आ रही है, आपको बता दें दिल्ली में कर्नाटका के मुख्यमंत्री को लेकर मीटिंग्स का दौर जारी है। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर यह है कि जो रोटेशनल मुख्यमंत्री का फॉर्मूला कांग्रेस पार्टी निकाल रही थी, यह फॉर्मूला पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष dk शिवकुमार को मंजूर नहीं है। यह खबर हमें मिल रही है। dk शिवकुमार आधे आधे टर्म के लिए जो मुख्यमंत्री बनाने का सुझाव है, इस पर सहमत नहीं है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि dk शिवकुमार चाहते हैं कि मुख्यमंत्री बने, लेकिन पूरे पांच साल के लिए।
ये खबर हमें मिल रही है। इससे पहले ऐसी सूचनाएं आ रही थी कि पहले दो साल के लिए सिद्धरामैया साहब को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है और फिर अगले तीन साल के लिए dk शिवकुमार को ऑफर की गई है सीएम पद की कुर्सी, लेकिन dk शिवकुमार इसके लिए राजी नहीं है। कल से आप देख रहे हैं लगातार, बल्कि जब से चुनाव आए हैं वो लगातार इंटरव्यूज में कह रहे हैं कि मैं धोखा नहीं दूंगा, मैं ब्लैकमेल नहीं करता हूं, ये पूरी पार्टी मेरी है, पार्टी मां समान है मेरे लिए, सभी 135 जो विधायक जीते हैं सब मेरे हैं, मेरा अपना कोई अलग नंबर नहीं है। लेकिन इसके अलावा वो कुछ नहीं कह रहे हैं। सिद्धरामैया साहब उनसे पहले दिल्ली आ चुके हैं, अभी dk शिवकुमार की मुलाकात हुई है मल्लिकार्जुन खड़गे साहब से और अब इसके बाद सिद्धरामैया साहब की फिर मुलाकात होगी। तो अभी लेकिन कांग्रेस पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि आज मुमकिन है कि आज ही ये फैसला हो जाएगा। अभी हमें ये खबर जो मिल रही है वो ये कि ये रोटेशनल सीएम वाला जो फॉर्मूला था इस पर dk शिवकुमार राजी नहीं है। मेहमानों के पास चलते हैं। शहजाद पूनावाला साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं बीजेपी से। शहजाद साहब स्वागत है आपका। रोहन गुप्ता जी कांग्रेस पार्टी से हमारे साथ हैं। गुप्ता साहब स्वागत है आपका। कीर्ति आजाद साहब पूर्व सांसद हमारे साथ हैं तृणमूल कांग्रेस से। कीर्ति आजाद साहब स्वागत है आपका भी। डॉक्टर आशुतोष वर्मा जी समाजवादी पार्टी से हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब स्वागत है आपका। रतन शारदा जी हमारे साथ हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। रतन शारदा जी आपका बहुत स्वागत है। रोहन गुप्ता जी के पास जाएंगे। हमारा पूरा फोकस केवल कर्नाटका का चुनाव नहीं था, हम एक बड़ी पिक्चर पर बात करना चाहते थे, इसके लार्जर मैसेज पर। अभी अभी ये खबर आई रोहन जी, मैं इस पर एक कमेंट जरूर आपका चाहता हूं क्योंकि लोगों की दिलचस्पी है कि आज ये निर्णय हो जाएगा आ, या नहीं। हमने पार्टी कांग्रेस पार्टी के कई नेताओं से सुना है कि आ, इसमें बहुत ज्यादा बेचैन होने की जरूरत नहीं है, बहुत जल्द निर्णय होगा, लेकिन जो भी सीएम बनेगा पूरे पांच साल के लिए बनेगा।
देखिए, मैं भी आपके साथ डिबेट में हूँ।
जी।
पार्टी जो तय करेगी, जो एमएलए की इच्छा है उसके हिसाब से पार्टी का निर्णय होगा और मैं यहाँ पे बैठ के ये बात आपको नहीं बता सकता हूँ, पर मुद्दा क्लियर है। हमारी प्राथमिकता सौरभ जी, जो पांच गारंटीज हमने दी है, जिस प्रकार से हम लोग उस पर काम कर रहे हैं, सारे नेता सबने मिलके काम किया है, सबका अधिकार है। जब आदमी मिलके काम करते हैं तो अपना अधिकार जताने का भी काम है। इंटरनल डेमोक्रेसी है पार्टी में, उसके तहत निर्णय लिया जाएगा और उसके बाद सब लोग मिलकर, जो कर्नाटक की जनता ने एक स्ट्रांग मैसेज पूरे देश में दिया है कि उन्होंने जो कांग्रेस की गारंटी पे भरोसा किया है, पहला हमारी जो जिम्मेदारी है राष्ट्रीय पार्टी होने के नाते, एक जिम्मेदार पार्टी है जिसने जीत प्राप्त की है, कि वो वादे हम कितनी जल्दी पूरा करें। हम सबका फोकस उसके ऊपर रहेगा सौरभ जी।
और ये मुख्यमंत्री पद का मामला जो है ये जल्द ही जो है रिजॉल्व कर लिया जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, मुझे नहीं लगता है ज्यादा समय लगेगा।
ठीक,
आजकल इमीडिएटली ये जो मुद्दा है वो हो जाएगा और सब लोग साथ में मिलके हमारे जो वादे हैं जनता को किए गए उसका पूरे करने में लग जाएंगे।
एक कमेंट इस पर कुछ शहजाद देना चाह रहे हैं जी।
नहीं, कुछ लोग गा रहे हैं क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम वो इरादा, भूलेगा जो जिस दिन मुझे, वो दिन कांग्रेस का आखिरी दिन होगा। देखिए, आईएनसी का मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस ने I need chair and I need confusion, और लोकतांत्रिक प्रक्रियाएं तो राजस्थान में धरना देते हुए बैठी हुई है, उसको एंटी पार्टी एक्टिविटी बोल दिया था। अगला मुख्यमंत्री कौन होगा, सचिन पायलट अगला कौन होगा, ये आपका टॉप बैंड होना चाहिए। किस प्रकार से राजस्थान टेम्पलेट ऑफ अस्थिरता, वादा तोड़ना और किस प्रकार से खींचतान सत्ता के लिए करना, यही कर्नाटका में दिखाई दे रहा है। और जो वादे पूरे करने की बात है, रोहन जी, पंद्रह सौ रुपये प्रति महिला हिमाचल में कितनी महिलाओं को मिला, तीन सौ रुपया यूनिट फ्री देने का, तीन सौ यूनिट फ्री देने का कितने घरों को मिला, और राजस्थान में कितने किसानों की कर्ज माफी हुई, इन तीन वादों पर स्पेसिफिक जवाब दे दीजिएगा।
अच्छा ठीक है। अच्छा देखिए आज का मेरा ये मुद्दा नहीं है, मैं ठीक है तो इससे आगे बढ़ते हैं।
बिल्कुल,
अभी वो आपको गिना देंगे राजस्थान की महाराष्ट्र में कितने वक्त तक आपकी कैबिनेट नहीं बनी थी, असम में कब मुख्यमंत्री डिसाइड हुआ था, कब यूपी में यू, यूपी में वो नहीं, इसी इसीलिए मैं उस रास्ते जाना नहीं चाह रहा हूं अभी, तो ठीक वो क्योंकि वो विषय अब हमने पांच बजे उस पर बहस कर ली है कौन मुख्यमंत्री बनेगा।
मैंने तो उस पर बोला ही नहीं है, मैंने तो उस पर बोला ही नहीं, मैंने इनके वादे, इन्होंने बोला तो वादे गिना है। हाँ, पर एक, एक महिला को पंद्रह सौ रुपये हिमाचल में नहीं मिला है, तीन सौ यूनिट किसी को घर पे नहीं मिला है, और राजस्थान में एक किसान को कर्ज नहीं मिला है।
ठीक है, अब वो जब अब वो जब आप विपक्ष जब मुख्यमंत्री बन जाएगा इनका और जब आप विपक्ष में बैठ जाएंगे तब तब आप इनको याद दिलाते रहिएगा कि आपने ये वादा किया था और ये आपको और ये आपको मुख्यमंत्री तो बनाना ही पड़ेगा इनको, बिना मुख्यमंत्री के कैसे सरकार चलेगी?
वहां बन तो जाएगा मुख्यमंत्री के कर्नाटका में, कब तक बनेगा जरा
बन जाएगा अब जब बनाएंगे, कह रहे हैं आज बन जाएगा, इनकी पार्टी कह रही, देखते हैं हम भी हम भी पूछते ही रहेंगे इनसे लगातार।
चलिए
बहरहाल आगे बढ़ते हुए आज का मुद्दा ये था, चलिए मैं आपसे ही शुरुआत करना चाह रहा था, वो तो ये खबर आ गई, कर्नाटका में आपकी हार हुई, जबरदस्त करारी हार हुई।
जी।
आने वाले इस राज्य अभी जो चुनाव है वो आपके लिए कोई बहुत आसान भी नहीं समझे जा रहे हैं। 2024 आपके सामने खड़ा हुआ है, प्रधानमंत्री 2014 याद कर रहे हैं और वो कह रहे हैं आज की तारीख 16 मई 2014 याद करो, पूरे देश में उत्साह उमंग और उत्साह उमंग और विश्वास से पूरा देश झूम उठा था। वो 9 साल पुरानी बात याद कर रहे हैं, दो दिन पुरानी हार आपकी पार्टी याद नहीं कर रही है। शहजाद साहब
देखिए, ऐसा है कि जो मिशन और विजन पर काम करते हैं, जिन्होंने दसवें स्थान से पांचवें स्थान पर अर्थव्यवस्था को ले जाने का काम किया हो, या सबसे ज़्यादा एफडीआई, सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट, सबसे ज़्यादा अगर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की बात करें, अगर आज 11 करोड़ लोगों के घर में टॉयलेट बन चुके हैं, 10 करोड़ लोगों के पास उज्ज्वला सिलेंडर पहुंच चुके हैं, 80 करोड़ लोगों को राशन मिला है, 27 करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाला गया है, 35 करोड़ से ज़्यादा मुद्रा योजना के लोन दिए गए हैं, 48 करोड़ बैंक अकाउंट बने हैं, किस प्रकार से दुगने रेट पर हाईवे बन रहे हैं, पाँच शहरों में मेट्रो होता था, सत्ताईस शहरों में आज मेट्रो है, किस प्रकार से सत्तर एयरपोर्ट, सत्तर एयरपोर्ट को जोड़े गए हैं, किस प्रकार से सात आईआईटी, सात आईआईएम, पंद्रह एम्स बने, ये सारी चीजों की बात गिनाते हैं प्रधानमंत्री, क्योंकि वो मिशन और विजन पर है। और नौ वर्षों में ये भारत की यात्रा रही है कि आज भारत को पूरी दुनिया एक ब्राइट स्पॉट देखती है और सबसे कम इन्फ्लेशन भारत में, ये भी अब आ गया है आंकड़ा, और रिसेशन की शून्यता की कगार पर है रिसेशन का यहां पर होना। परंतु जो एम्बिशन फॉर पोजीशन पर है, कैसे कर्नाटका में और राजस्थान में, जो केवल कमीशन के लिए है और जो केवल डिवीजन के लिए है, वो किस प्रकार का वक्तव्य दे रहे हैं। ममता बनर्जी कह रही है इनकी प्रचंड जीत के बाद कि ठीक है आप जीत तो गए पर मेरे बंगाल में मत आना। दिग्विजय सिंह देखिए वो फिर से डिवीजन की राजनीति पे आ गए हैं, क्योंकि देखिए कर्नाटका में हमारा छत्तीस फीसद वोट शेयर आज भी छत्तीस फीसद है। हाँ, जेडीएस का एक वोट बैंक पूरा इनको ट्रांसफर हो चुका है, जिसकी वजह से उनके चार पांच परसेंट वोट बढ़ गए और वो जीत गए, परंतु उसी टेम्पलेट पर तुष्टिकरण की राजनीति पर दिग्विजय सिंह आज हिंदुत्व को गाली दे रहे हैं।
ठीक है,
तो आज मिशन और विजन वाले हम हैं और जो डिवीजन एम्बिशन फॉर पोजीशन वाले हैं उनका चेहरा भी सामने है।
तो आप कह रहे हैं चुनावी हार जीत लगी रहती है, एक राज्य गया तो एक राज्य आया, अब हाँ।
एक वाक्य केवल इसमें जोड़ दूं, अति आत्मविश्वास और अति उत्साह लापरवाही का पहला पड़ाव होता है। 2018 में इन्होंने हमें हमारी सरकार छीन ली थी कर्नाटका से। कौन जीता 2019 में? 2018 में राजस्थान में इनकी बनी, छत्तीसगढ़ में इनकी बनी। 2019 में क्या हुआ? 180 ऐसी सीटें जहां पर बीजेपी कांग्रेस डायरेक्ट फाइट करती है लोकसभा में। 2014 में 170 मिली, 2019 में 176 मिली। आज बताइए उसमें क्या वस्तु स्थिति में कोई भी बदलाव हुआ है उन 180 सीटों पर?
ठीक है,
तो मुझे लगता है अति उत्साह और अति अहंकार और अति आत्मविश्वास ये ले डूबेगा कुछ लोगों को।
ओवर कॉन्फिडेंस ना ले डूबे आपको, एक कर्नाटक की जीत से इतने अति प्रसन्न आत्ममुग्ध ना हो जाएं आप। रोहन गुप्ता जी, ये है सवाल।
सौरभ जी देखिए, हम लोग अपने प्रतिस्पर्धी से सीखते हैं। हमारी विरोधी है भाजपा, और सही बोला शहजाद भाई ने, अति आत्मविश्वास, अति उत्साह, ओवर कॉन्फिडेंस, इसकी, इसकी निशानी है अहंकार। ये भाजपा इसकी निशानी है। अगर भाजपा का यह हाल हो सकता है तो हम लोग पागल हैं कि हम लोग उनके उन, उनके रास्ते पे हम नहीं चलेंगे। देखिए अभी आपने कहा प्रधानमंत्री जी, देखिए ये हार सबसे बड़ी हार प्रधानमंत्री जी की हार है, क्योंकि वहां जो उनकी केडर थी सौरभ जी, वो तो कब से हार मान चुकी थी। बीएमबी, भ्रष्टाचार, महंगाई और बेरोजगारी, ये जो बीएमबी मॉडल है इसने डिफीट बीजेपी की की है। अभी शहजाद भाई पूरी स्टोरी जो तोते की तरह पढ़ रहे थे, ये किया, अरे सब इतना सब किया तो आज भी साढ़े सात प्रतिशत की बेरोजगारी दर क्यों है देश के अंदर? आप ऑप्टिक्स नहीं चलेगा, कर्नाटक का मैसेज क्लियर है, ऑप्टिक्स से काम नहीं होगा, आपको डिलीवरी ऑन ग्राउंड करके दिखानी पड़ेगी। आप इकहत्तर हजार पत्र बांटेंगे उससे नहीं होगा, साढ़े सात प्रतिशत बेरोजगारी का जवाब देश को देना पड़ेगा। आप ये वादा करके आए थे प्रधानमंत्री जी, नौ साल के पहले दो करोड़ नौकरी देंगे, किसी ने उनको फोर्स नहीं किया था। नौ साल में अठारह करोड़ रोजगार बनाने की जगह रोजगार जा रहे हैं, तो जनता तो रिएक्शन देगी। आपने हर तरीके से अपने अति आत्मविश्वास, अ-, अपने अहंकार में ट्राई कर लिया मुख्य मुद्दों से ध्यान भटकाने का, जनता ने आपको करारा जवाब दिया है कर्नाटक में।
जी।
इसलिए आपके लिए चेतावनी है कि ऑप्टिक्स बंद कीजिए और डिलीवरी ऑन ग्राउंड कीजिए। जब तक ग्राउंड डिलीवरी नहीं होगी, अब जनता आपके झांसे में आने वाली नहीं है।
मेरा सवाल रोहन गुप्ता जी यही है स्पेसिफिकली जो भी आपने बात कही, मैं कीर्ति आजाद साहब के पास ये सवाल ले जा रहा हूं कि जो कर्नाटक में हुआ, क्या यह निष्कर्ष निकाल लिया जाए उससे कि यही पूरे देश का मूड है?
और इसका एक संकेत आपको कर्नाटका ने दिया है, अब भी सुधर जाइए।
नहीं, आप परिस्थिति देखिए, पीछे आप हिमाचल का चुनाव देख लीजिए, कुछ ही महीने पहले हुए थे। आप पूरब की तरफ राज्यों में देखें, आप बिहार देखिए, उड़ीसा देखिए, बंगाल देखिए, झारखंड देखिए, छत्तीसगढ़ देखिए, दक्षिण के सारे राज्य देखिए, आप दिल्ली देखें, पंजाब देखें, राजस्थान को देखें, मध्य प्रदेश उन्होंने अपने हाथ से ले लिया है। तो आप अधिकतर देखेंगे तो चार राज्यों को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी या तो किसी न किसी के साथ गठबंधन, गठबंधन में, और पूर्वोत्तर के राज्यों में अधिकतर वो उन्हीं के साथ होते हैं जहां जिनकी केंद्र की सरकार होती है। यह आज से नहीं, यह शुरू से होता चला आ रहा है। तो जो परिस्थिति है, लोगों के मन में पहले 2014 में बड़े सारे लोगों को वादे किए गए थे, लोगों ने छोड़ा, भ्रष्टाचार की बातें आती रहीं, जबकि सारे कोर्टों ने सबको बरी कर दिया, चाहे वो टू जी हो, सी डब्ल्यू जी हो या कोयला घोटाला या कुछ भी हो, सारे लोग बरी हो गए। आज तक जिन लोगों के ऊपर आरोप लगे थे उनके ऊपर कुछ नहीं हो सका। लेकिन दो करोड़ नौकरियों की आशा, महंगाई पर नियंत्रण की आशा, काला धन लाकर पंद्रह लाख रुपए सबके बैंक में जाने की आशा वह 2014 में थी।
और उसके बाद 2019 में पुलवामा वाला केस हुआ, आज तक हमें नहीं पता लगा कि 350 किलो आरडीएक्स कैसे देश के अंदर आया। तो ये सारी चीजें थी और कभी भी, जब कभी भी भारतीय जनता पार्टी इन सब चीजों में फंसती थी तो हिंदू मुसलमान, भारत पाकिस्तान, यही होता था। चुनाव के अंदर रामजादे हरामजादे हुआ करता था, देश के गद्दारों को जूते मारो सालों को, यही चलती थी। अभी कर्नाटक के चुनाव के पहले साध्वी प्रज्ञा कह रही थी घर में चाकू रखो क्योंकि जरूरत पड़ जाएगी, कोई अगर ऐसा आदमी आए तो उसको मारना पड़ेगा। ये सारे सांप्रदायिक चीजें चलती रही। राम मंदिर के नाम पर इन्होंने लिया, अभी बजरंग बली बजरंग बली करते रहे।
जी।
जब इनके पास कोई बातें नहीं बच जाती, जब 40% कमीशन वाली सरकारा की बात वहां पर आ गई, जब इनसे कोई बात नहीं चल पाती तो इन चीजों पे चले जाते हैं कि लोगों ने मुझे गाली दे दी, ऐसा कर दिया। आजकल जब यह चुनाव के नतीजे कर्नाटक के आए तो जेपी नड्डा और मल्लिकार्जुन खड़गे लग गए, लेकिन जब गुजरात में चुनाव हुए थे तो एक तरफ मोदी जी थे, एक तरफ राहुल गांधी जी थे। तो यह सारी चीजें जब ये फंस जाते हैं, जब इनके पास जवाब नहीं होता, जब लोग इनसे इनके कमीशन के बारे में पूछते हैं, तब यह तब ये हिंदू मुसलमान और बजरंग बली इस पे चले जाते
कीर्ति आजाद साहब, हमने भी कई विश्लेषकों से बात की कर्नाटक के election के बाद, जो भी जो बातें अभी आपने कही, मैं आ रहा हूं इसी पर, जो बातें अभी आपने कही इसको दूसरे तरीके से भी एक एक नजरिया और है इसको देखने का, जो कुछ लोग कहते हैं वो कहना है कि आप ऐसे भी देखें, ठीक है, क्या ये फीडबैक इनकी पार्टी के पास नहीं होगा कि हमारे लिए कर्नाटक का मुश्किल चुनाव है, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने अपनी हिंदुत्व की पिच नहीं छोड़ी। ये कहते हैं हमारा कोर एजेंडा है हिंदुत्व, हम उससे नहीं हटेंगे, उस पर रहे। ए दूसरी बात, प्रधानमंत्री ने ये देखते हुए भी कि टफ election है और हम पीछे हैं इसमें, ये इनके पास रहा होगा फीडबैक, उसके बावजूद उन्होंने ओनस लिया उस election को, उसकी जिम्मेदारी ओन की। जो आप कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि भाई इन्होंने मुझे गाली दी, इन्होंने मुझे उल्टा सीधा कहा, मर जा मोदी के नारे लगे, मोदी तेरी कब्र खुदेगी के नारे लगे, तो ये कम से कम प्रधानमंत्री ने इसको पर्सनल बनाने की कोशिश की, तो उन्होंने इसकी जिम्मेदारी ली, तो ये वो अपनी जिम्मेदारी से भागे नहीं। ये इसको देखने का दूसरा नजरिया है जो लोग बताते हैं।
नहीं, ठीक है, आप जो नजरिया बता रहे हैं बिल्कुल ठीक है। एक कहावत है, कार्ल मार्क्स ने कही थी, where nothing works religion works, because religion is the opium of the masses. जहां कुछ काम नहीं करता वहां धर्म काम करता है, क्योंकि धर्म जो है वो अफीम की तरह काम करता है।
ठीक है,
लोगों को इसी के ऊपर गुमराह करो। आपने कहा हिंदुत्व का एजेंडा है, तो फिर विकास की बातें क्यों करते हैं? विकास की बातें इनको नहीं करनी चाहिए, केवल हिंदुत्व का रखो, जो तालिबान उधर बाहर करता है वही चीज आप यहाँ अपने देश में करते चलो। तो यह चीजें जब कभी आप हिंदुत्व की बात करें, या तो हिंदुत्व को रखें या फिर आप विकास की बातें करें। जब विकास की बात आती है तो बिल्कुल ठीक है,
तो हिंदुत्व के साथ विकास क्यों नहीं चल सकता? हिंदुत्व और विकास ये आपको परस्पर विरोधी क्यों लगते हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं मुझे विरोधी लगते। मैं खुद एक सनातन धर्म को मानने वाला भारतीय हूं, मेरे से बड़ा कोई और वो नहीं हो सकता। मैं सीता माँ के जन्म स्थान का हूं और भगवान राम के ससुराल का हूं। भगवान राम से ज्यादा, मुझसे ज्यादा और कोई इनमें से जानता नहीं होगा। कोई राम ने कभी नहीं कहा था कि मेरी रामनवमी के अंदर तलवार निकालो और आग लगाओ, आगजनी करो, पत्थर मारो, इन सब चीजों को
ठीक है,
जवाब देना नहीं।
मैं आ जाऊंगा, मैं आ जाऊंगा।
कभी नहीं कहा था। तो मैं जब कभी भी हिंदुत्व की बात होती है तो हिंदुत्व एक धर्म है, एक आचार का विषय है, एक विचार का विषय है धर्म। लेकिन उसको जब आप राजनीति में लाकर लोगों को गुमराह कर आपस में लड़वाना चाहते हैं, वो उचित नहीं है। तो जब कभी आप विकास की बातें करें तो उसमें जब विकास की ये बातें करने लगे तो चालीस प्रतिशत चालीस प्रतिशत कमीशन की सरकार आ गई, इसलिए इनको यहां कूदना पड़ा।
चलिए, अच्छा ठीक है, आप आप आपने कहा भ्रष्टाचार में डूबी सरकार को बचाने के लिए हिंदुत्व वहां पर लाया गया, प्रधानमंत्री ने अपने अप, की प्रधानमंत्री ने मुझ पर क्या क्या कहा गया, उसको चुनाव को पर्सनलाइज करने की कोशिश की, ये सब किया गया। और आपने कहा कि यही देश का मूड है। एक बार रतन जी को और उनको चर्चा मानिए, आप खुलकर जवाब दे दीजिएगा।
इस पे बहुत प्रासंगिक है क्योंकि इवान वर्सेस थ्री भी है।
अच्छा बोलिए एक बार रतन जी, मैं और डॉक्टर आशुतोष, मैं आपके पास समय लेके आ रहा हूं पूरा।
देखिए ऐसा है, सांप्रदायिकता और धर्म की राजनीति का हफीम कौन चाटा है, इस बयान से पता चलता है कि जय श्री राम बोलने पर जेल हो जाती है, दुर्गा पूजा के विसर्जन को रोककर ताजिया को परमिशन दी जाती है, हाईकोर्ट को मना करना पड़ता है। किस प्रकार से वहां पर रामनवमी के अवसर पर जब हिंसा होती है तो एक समुदाय को बोला जाता है क्योंकि ये रोजा इफ्तार रखते हैं, ये कोई बुरा काम नहीं कर सकते।
आ गए,
तो मुझे लगता है कि कौन ये हफीम चाट कर राजनीति कर रहा है। और हाँ, उनके मुख्यमंत्री का एक बयान ऑन रिकॉर्ड है कि मुस्लिम वोट बैंक मेरी दुधारू गाय है, दूध मिलता है तो लात भी खानी पड़ती है, ये उनका ऑन रिकॉर्ड बयान है, सारी चीजें दिखा सकता हूं। तो ये हफीम किसने चाटी है वो बता दीजिए पहली बात।
ठीक, ठीक है,
और मुझे तो बड़ी खुशी है कीर्ति आजाद साहब, आप तो राम जी के भक्त हैं, बड़ा अच्छा काम है। बताइए कि एक आज जब राम जी के नारे को लगाने पर जेल की सजा होती है जय श्री राम कहने पर, तो वो गलत है ना?
आ गए ना वापस,
आपने ये बात की इसलिए सर, आपने ये बात की।
विकास से छूट करके आ गए यहाँ।
भ्रष्टाचार के विषय में तो पार्था का उदाहरण है आपके सामने।
सत्तर प्रतिशत हिंदुओं के ठेकेदार यही हैं। नहीं नहीं ठीक है, मैं मानता हूं। तो हमने कौन सा कहा कि उन पर जानकार, उन पर वो ना करो। शुभेंदु अधिकारी पर भी थी, वो आज आपका विपक्ष का अध्यक्ष है। हेमंत बिस्वा शर्मा पर भी थी, आज वो आपका मुख्यमंत्री आसाम में। मैं कहा मना कर रहा हूं, आप तो सत्तर, मैं तो आपके बिल्कुल मानता हूं, आपके पास गया था ना, आपने लिया था उसको, केस बंद कर दिए थे उसके ऊपर।
मुकुल रॉय, मुकुल रॉय, आपने क्यों स्वागत कर दिया उसका फिर?
हमने कोई स्वागत नहीं किया है। आप छोड़िए ना मुकुल रॉय की बात को, फिर फिर नारायण राय ने आपके पास है, ऐसे आप बात करेंगे तो हजार बातें होंगी ना मेरे छोटे
अच्छा, आपकी पार्टी में नहीं है, चलिए।
अच्छा ठीक है, एक बार।
भाई, तो हजारों बातें होंगी, ठीक है।
अच्छा रतन शारदा जी, रतन शारदा जी, अच्छा ठीक है, आपने कीर्ति आजाद साहब, आपने दो तीन बातें की, आपने
तो ये सत्तर प्रतिशत, एक मिनट, एक मिनट, सत्तर प्रतिशत के हिंदू ठेकेदार हैं ये, उसके बाद कर्नाटक में क्यों हार गए?
आपने कहा, आपने आपने कहा हिंदुत्व के साथ फिर विकास की बात भी करो, लेकिन अगर केवल हिंदुत्व करोगे तो मा, मामला साफ है कि या दिखाने के लिए कुछ नहीं है काम के नाम पर, तो इसलिए हिंदू मुसलमान करो और पाकिस्तान करो, यही सब करो, और ये सब कर्नाटक में करने की कोशिश करी, वो चला नहीं, और यही पूरे देश में करना चाहेंगे लेकिन चलेगा नहीं, क्योंकि देश ने असलियत देख ली है। अब आप, आप कर्नाटक के नतीजों को बता रहे हैं कि यही देश में अब चौबीस तक होने वाला है, देश ने जवाब दे दिया। रतन शारदा जी,
देखिए, कई मुद्दे मुझे सुनने पड़े। पहली बात तो यह है कि जो लोग बात कर रहे हैं कम्युनलाइजेशन की, विचित्र हमारा देश है कि अगर मुस्लिम लोगों को आप इकट्ठा करके वोट मांगो तो आप सेक्युलर हो, हिंदू की बात करो तो कम्युनल है। उन्नीस सौ सैंतालीस से चल रहा है। तो कृपया इसके बारे में आत्मनिरीक्षण करें। जो 2014 से अधिकतर स्तरों पे आपको हार मिली है उसका यही कारण है। दूसरी बात, जो कांग्रेस वाले बहुत एक्साइट हो रहे हैं, उनको याद होगा 2018 में भी कांग्रेस वाले चार विधानसभा जीते थे, उसके बाद 2019 में उनका पूरा सूखा साफ हो गया था, क्योंकि मोदी जी का राष्ट्रीय कद और राज्य स्तर के इश्यू ये अलग-अलग हैं।
ये सही है,
मोदी जी ने वहां पर हाथ, वहां पर जो बाजी चल रही थी उसको रोकने के लिए पूरा जान लगा दी, क्योंकि भाजपा किसी भी चुनाव को हल्का नहीं लेती, जबकि हिमाचल के अंदर राहुल गांधी को हिमाचल में प्रवेश बंद था कांग्रेस द्वारा। ये उनकी लीडरशिप की बहुत बड़ी जीत है। अब आते हैं इनकी नौकरी के ऊपर, जो इनका बहुत आजकल इनके बार-बार हर चीज पे मोदी जी को टोकते हैं।
नेहरू जी, नेहरू अर्बन रिन्यूअल योजना क्या थी? क्या नेहरू जी समय ज़िंदा थे? नेहरू ने पैसे दिए थे क्या अर्बन रिन्यूअल के लिए? 445 से अधिक योजनाएँ, स्टेडियम, रोड, झोपड़पट्टियाँ, सारे ऑफ़िस ये सारे नेहरू गांधी खानदान पे रखे गए, क्या उनमें उनके पैसे लगे थे? अजमेर के अंदर इंदिरा कैंटीन मैंने देखी, क्या वो इंदिरा जी के पैसों से चल रही है? और ये जो ये बात कर रहे हैं स्टाफ रिक्रूटमेंट के बारे में, क्या ये भूल गए कि स्टाफ रिक्रूटमेंट में पहले कितनी करप्शन थी? सी और डी के सारे जो नौकरी होती है वहाँ से इंटरव्यू हटा दिए गए, क्या ये अच्छा नहीं हुआ? तो क्या मोदी जी उसके लिए क्रेडिट नहीं लेंगे? जहाँ पर सारा ऑनलाइन सिस्टम हो गया और वहाँ वहाँ स्पीड बढ़ गई नौकरी की, क्या मोदी जी इसको नहीं लेंगे? आपको किसने रोका था कि नोटरी को हटाने के लिए, नोटरी की सेल्फ अटेस्टेशन के लिए आपको किसने हट कहा था कि आप मत करो? जो 2000 से अधिक कानून निकाले गए हैं जो लोगों को तंग करते थे, हर तरह के कानून, उसको हटाने को आपके किसने रोका था? आप लोगों को कानून ऐसे बनाना जिसमें लोगों को तंग कर सको, ये आपका आदत रही थी नेहरू के समय से लेकर, वो आप चलाते रहे। और अब आते हैं गारंटी के ऊपर। आपने जो पाँच गारंटियाँ दी भाई साहब, ये पाँच गारंटियाँ अगर सारे देश में सारे राज्य लगाने लग गए, आपको पता होगा कि कर्नाटक के अंदर जो आपने गारंटियाँ दी हैं वो 21 परसेंट बजट को खा जाएँगी। तो सारे देश को दिवालिया करने का अगर आपने विचार कर लिया है और किसी प्रकार का डिसिप्लिन आप नहीं मानना चाहते, आपको इसे सोचना पड़ेगा कि आप कहाँ लेके जा रहे हैं।
ठीक है,
जहाँ तक आपने उड़ीसा का उदाहरण दिया, एक मिनट है, नहीं ऐसा तो ठीक है, ठीक है, तो मुझे बुलाया क्या आपने?
ठीक है रतन जी।
लोग चार चार मिनट फालतू बातें बहस कर रहे हैं, मैं मुद्दे रख रहा हूँ, मुद्दे भी नहीं सुनना चाहते हो।
रतन जी मैं आपको बीच में एक बार बस ठीक है बोला, आप इतना नाराज क्यों हो रहे हैं?
मैं आपको एक बात कर रहा हूँ, उड़ीसा का इन्होंने उदाहरण दिया।
बोलिए।
अरे पांच पांच बार लोग पांच पांच मिनट तू तू मैं मैं कर रहे हैं, मैं केवल मुद्दे रख रहा हूँ, मैं किसी को कुछ नहीं कह रहा हूँ।
अच्छा बोलिए रतन जी, इतना नाराज होने की बात नहीं है, आप बोलिए बोलिए।
दोबारा तो मेरे मौका आएगा नहीं। नहीं, क्योंकि आप बाकी को टोकते नहीं, जो राजनीतिक मुद्दे पे काम काम उल्टी सुलटी बहस करते हैं
मैंने तो आपको टोका भी नहीं, मैंने
बोल चुके होते
उनको
सिर्फ इतना
हैं।
आप नहीं टोकते।
कहा ठीक है रतन जी, मैंने तो आपको यह भी नहीं कहा कि अब मैं ब्रेक ले रहा हूं या कुछ कर रहा हूं।
इन्होंने उड़ीसा, इन्होंने जो उड़ीसा का उदाहरण दिया, आदर्श है उड़ीसा का उदाहरण, जहाँ पर जेडी को सरकार मिलती है राज्य की और बीजेपी जीतती है केंद्र की।
बोलिए
यही हाल सारे देश में होगा। कृपया आप इसे ख्याली पुलाव ना पकाएं। और जो कहते हैं देश ये ये धर्म जो है ये ओपियम है, ये सारा ओपियम आप भी चाटना बंद करें।
जी,
और ये जो नेहरू गांधी परिवार बेल पर है, इस पे चर्चा करें आप, क्योंकि आप कह रहे हैं ना कि ये किस तरह का कानून चल रहा है। जो लोग खुद कानून की गिरफ्त में है वो आज हमें सिखा रहे हैं कानून कैसे चलाना है।
ठीक है,
सोनिया जी और राहुल जी के ऊपर केस चल रहे हैं, उसका ना विचार करें। टेररिज्म की बात की आपने, टेररिज्म के बाद आखिरी आखिरी मुद्दा नहीं, क्योंकि बाद में तो मेरा मौका ही नहीं आएगा।
ठीक रतन जी, आप मुझे, आप मैं आपको रोक रहा हूं, सब मुद्दों का तो एक साथ जवाब नहीं आ सकता, बहुत लंबा हो जाएगा, ब्रेक के बाद मैं आ जाऊंगा आपके पास।
आप राजनीति से करिए बहस में, ठीक है, ठीक है।
रतन जी एक साथ थोड़े सब मुद्दों पर बोला जा सकता है सर, आप सीजन आदमी हैं।
आप चार लोगों ने जो मुद्दा बोला उन्हीं का जवाब दे रहा हूँ, जो चार लोगों ने मुद्दे बोले उसी का जवाब दे रहा हूँ।
चार लोगों ने बोला है सर, आप दो बार में बोल दीजिएगा।
दो बार में बोल दीजिएगा, मैं अगली बार फिर आ जाऊंगा आपके पास, मैं फिर आ जाऊंगा दोबारा आपके पास सर, प्लीज इसको माइंड ना करें,
ये लोग ये रटकर।
छब्बीस ग्यारह
इसको माइंड ना करें, मैं दोबारा आ जाऊंगा। अभी डॉक्टर साहब के पास तो मैं आ ही नहीं पाया हूं, ब्रेक के बाद डॉक्टर साहब के पास आता हूं, प्लीज don't mind, आप भी आ रहा हूं ब्रेक के बाद, थोड़ा सा ब्रेक ले रहे हैं। दो तीन अहम खबरें हैं आज। आज जहां पर उम्मीद की जा रही है कि कांग्रेस पार्टी अपना कर्नाटक का मुख्यमंत्री वो किसको कर्नाटक की गद्दी सौंपने जा रही है, इस पर फैसला कर लेगी, क्योंकि सिद्धारमैया और dk shivakumar दोनों आज दिल्ली में ही हैं और मुलाकातों का सिलसिला चल रहा है। तो देखते हैं कि आज हमें ये पता चलेगा या नहीं कि कौन होगा कर्नाटक का अगला मुख्यमंत्री। दूसरे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज याद दिलाया कि 16 मई 2014, याद कीजिए आज भी 16 मई है, उन्होंने कहा कि वो दिन था जब पूरे देश में उत्साह और उमंग की बयार बह रही थी और उन्होंने फिर याद दिलाया उस वक्त जो नारा चला करता था, अच्छे दिन आएंगे। इसको लेकर तंज भी आज उनकी, उनके विरोधियों ने उन पर कसे और आज उन्होंने सत्तर इकहत्तर हजार लोगों को नियुक्ति पत्र भी बांटे रोजगार मेले में। तो उनको विपक्ष ने याद दिलाया भी वादा तो था साल में 2 करोड़ रोजगार देने का, उसका क्या हुआ। और दूसरी ओर कुछ लोग उनको ये कहकर भी ताना कस रहे हैं कि आखिरकार कर्नाटक की हार ने उनको कम्युनल मुद्दों से, हिंदू मुसलमान से, जय बजरंग बली से कम से कम रोजगार जैसे मुद्दों पर आने के लिए मजबूर तो कर दिया। डॉक्टर आशुतोष वर्मा, कैसे देखते हैं आप, प्रधानमंत्री कह रहे हैं वो ऐतिहासिक दिन 16 मई 2014 याद दिला रहे हैं और साथ ही 24 की तैयारी करा रहे हैं।
नहीं सौरभ जी धन्यवाद। देखिए ऐसा है कि प्रधानमंत्री जी बहुत सी बातें कर रहे हैं। दो हजार ये बात तो समझ में आती है कि 2014 और 23 में अंतर यह है कि तब लोग इतने उत्साह में थे और आज उतने उत्साह में नहीं रह गए हैं। मुझे लगता है कि 2012 में जब वो इसकी तैयारी कर रहे थे प्रधानमंत्री बनने के लिए तो एक ट्वीट लिखते हैं कि why do you make false promises, please give some shame, please have some shame. In 2009 they promise 1 crore job will come, has it happened? ये कांग्रेस के लिए तब बोलते हैं, आज क्या बोलेंगे? आपने खुद कहा कि 2 करोड़ लोग जॉब के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। फिर बोलते हैं कि 2013 में 25 सितंबर 2013 को बोलते हैं wherever you go you will hear youth has no jobs, youth want jobs, other side people saying we need good driver, plumber, Narendra Modi, ये खुद बोलते हैं। तीसरा ये बोलते हैं 26 मार्च 2014 जब चुनाव जीतते हैं, कहते हैं कि when I say give jobs to youth they say secularism is under threat, when I say reduce prices they say first secularism please. आज क्या बोलते हैं? मुझे लगता है कि आपकी बात बिल्कुल सही है कि कर्नाटक मॉडल देश का मॉडल नहीं हो सकता है, क्योंकि कर्नाटक में सबसे बड़ी गलती जो भारतीय जनता पार्टी ने करी कि वो अपने आप को वही मॉडल लेके जाना चाहता था और वहां के लोकल मुद्दों की बात नहीं कर पा रहा था, इसलिए वहां पर रुक जाइए, रुक जाइए शहजाद भाई, बहुत बोले हैं, मुझे बहुत देर बाद मजा मिला है।
अब मैं आपको बताऊं कि अनएम्प्लॉयमेंट की हालात किस तरीके से प्रधानमंत्री को मजबूर होकर सर्टिफिकेट देने पड़ रहे हैं। सौरभ जी, जब 70 के दशक में पहली बार देश में क्रांति आ रही थी, जॉब आ रहा था, उस समय इकोनॉमिक जीडीपी ग्रोथ हमारी साढ़े तीन परसेंट के आसपास थी और जॉब ग्रोथ तीन परसेंट के आसपास हुआ करता था। लगभग तीस दशक तक यही चलता रहा। लेकिन हुआ क्या पिछले तीन पिछले एक दशक में हमारी जहां इकोनॉमिक ग्रोथ जो है आठ नौ परसेंट तक चली जा रही है और जॉब ग्रोथ क्या हो रही है एक परसेंट तक। नतीजा क्या हो रहा है? जॉबलेस ग्रोथ। एजुकेशन सिस्टम फैल गया है लेकिन जॉब नहीं है। इसका नया नाम है जॉबलेस ग्रोथ। वो क्या रहा है, पीएचडी करके बीए ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट बेरोजगार घूम रहे हैं। नतीजा सोशल अनरेस्ट। और सोशल अनरेस्ट हमने तब देखा जब आपने अग्निपथ जैसी एक पिछले जून में एक नई वो आई, किस तरीके से पूरे देश में विरोध हुआ। सोशल अनरेस्ट के साथ में क्या हो रहा है? क्राइम बढ़ रहा है। क्राइम के साथ में क्या हो रहा है? अलग अलग तरीके से जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, खासकर जो भारतीय जनता पार्टी जो राज कर रही है, वो लगातार फ्री में अनाज देने को लिए मजबूर हो चुकी है, जॉब देने के लिए मजबूर हो रही, प्रधानमंत्री को सर्टिफिकेट बांटने पड़ रहे हैं। क्या आपको लगता है ये अच्छा संकेत है? क्या अच्छा संकेत नहीं है? मजबूरी आ गई उनके लिए।
जी।
देश इस दिशा में पहुंच गया है। और जहां जहां सीएमआई के डाटा बता रहे हैं कि हमारी स्थिति जहां बद से बदतर होती चली जा रही है, क्या बता रहे हैं कि जो लेबर फोर्स प्रोडक्शन रेट है जो पूरे वर्ल्ड का, कि कितने लोग जॉब चाहते हैं, वो साठ परसेंट है। पिछले साल 2021 में बताया था कि 40 परसेंट भारत में है और आगे आगे आने वाले सालों में वो और घट के हो जाएगी। मतलब लोग जॉब ढूंढना बंद कर चुके हैं, वो हताश हो चुके हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक।
तो प्रधानमंत्री की मजबूरी है आज के समय में आके कि वो सर्टिफिकेट बांटे और पूरे देश में उसके लिए फोटो खिंचवाए,
फैक्चुअल जवाब प्लीज देने दीजिए सौरभ जी।
देखिए, इसका
क्योंकि इसी से
हाँ
जो बात आप कह रहे हैं, आज जैसे आज
प्रचारों में चल रही कहानी।
हाँ, पहले तो इसी पे इसी पे मैं हाँ ठीक है सौरभ जी, अब मैं आपको बताता हूं, देश में 2014 में सिर्फ चार यूनिकॉर्न 700 स्टार्टअप थे, आज एक लाख स्टार्टअप और 100 से अधिक यूनिकॉर्न है।
रोजगार मेला लगाया गया था, कांग्रेस पार्टी की तरफ से यह कहा गया गवर्नेंस डिस्ट्रॉय कर दी है प्रधानमंत्री ने। हम्म।
100 परसेंट जंप स्टार्टअप में हुई।
सक्सेस हुए हैं ऐसी बताई जाइए।
प्लीज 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 सौरभ जी, मैं मैं please please I request you, I beg of you.
अच्छा ठीक है, अच्छा बोले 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 बोले, ठीक है डॉक्टर साहब सुनिए जरा।
इस स्टार्टअप, केवल स्टार्टअप इकोसिस्टम से केवल स्टार्टअप्स में 23 लाख जॉब निर्माण हुए पिछले 9 साल में। अभी सुनिए, और ईपीएफओ का डेटा दिखाता है 6 करोड़ नए सब्सक्राइबर। <laughs> मैं सब्सक्राइबर की बात क्या कर रहा हूं, नए सब्सक्राइबर 18 टू 25 की एज में नए सब्सक्राइबर, मतलब 6 करोड़ सीधे सीधे जॉब जुड़े हैं। उसके अलावा 35 करोड़ मुद्रा लोन, चलिए एक जॉब भी नहीं हुआ पैदा, आधा गिन लीजिए तो 17 करोड़ वहां पर, चलिए उसको भी छोड़ देते हैं। एक लाख मैन डेज, क्योंकि हाईवे का कंस्ट्रक्शन रेट डबल हुआ 11 किलोमीटर से 37 किलोमीटर, तो 1 लाख मैन डेज, प्लीज बोलने दीजिए, एक लाख मैन डेज इसी में हुए। उसके अलावा 2014 से 22 के बीच में 7.22 लाख कैंडिडेट्स को सेंट्रल गवर्नमेंट में मिला, इसके अधिक 10 लाख और देने की बात है, जिसका आज इकहत्तर हजार का एक और इंस्टॉलमेंट हुआ। उसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूं कि रेलवेज में साढ़े तीन लाख जॉब्स क्रिएट किए गए आठ नौ साल में। एमएसएमई का उद्यम पोर्टल उठा लीजिए, 2014 में बाईस, बावन लाख जॉब्स थी, आज उसमें 2022 में चौरानवे लाख जॉब्स हुई है। ऐसे मैं आपको करके बता सकता हूं। और सीएमआई का डेटा आपने बोला, एक सेकंड लास्ट सर, 2.5 परसेंट अनएम्प्लॉयमेंट रेट था कर्नाटका में, वही सीएमआई डेटा बताता है 20 फ़ीसद से ऊपर अनएम्प्लॉयमेंट था राजस्थान में। तो राजस्थान में क्या नौकरियाँ पैदा हुई? अब आते हैं जो रोहन गुप्ता जी का पॉइंट है। देखिए, मैं तो तोता हूँ, मैंने केवल विकास की बातें गिनाई शुरुआत से लेकर अब तक। मैं तोता हूँ, विकास का तोता हूँ।
ये ओवरऑल जो वादा था दो करोड़ साल का एवरेज मान लें अठारह बीस करोड़ रोज़गार के अवसर, उसके ऊपर उसके ऊपर जाता है आपका आंकड़ा।
मैं आपको बिल्कुल पूरी हुई है, बिल्कुल पूरा, बिल्कुल पूरा हुआ है।
ठीक।
और अगर मैंने एक भी आंकड़ा गलत दिया है तो ये अभी इसको फैक्चुअल बेसिस पे करेक्ट करे। और जो राजस्थान का, पहले तो हमने रोजगार की बात की थी और मैंने आपको नौकरी और रोजगार दोनों का आंकड़ा आपके सामने स्पेसिफिकली कहां कहां जनरेट हुआ है, और भी अगर मौका देंगे तो वो भी दे सकता हूं।
ये नौकरियाँ नहीं है, रोज़गार हैं, ये आप ये कहते हैं। ठीक है। ठीक है, ठीक।
पर मैं आता हूं मेन पॉइंट पर। मैं तो, मैंने ही अकेले सिर्फ विकास की बातें गिनवाई है और किसी ने अपने वादे जो किए हैं हिमाचल में और राजस्थान में वो भी नहीं गिनवाए।
आ रहा हूँ मैं रोहन जी, आप कंप्लीट करें थोड़ा शॉर्ट में।
पर मैं, मैं पूछना चाहता हूं कि मैं तो तोता, चलिए कम से कम मैं तुष्टिकरण का सिक्का नहीं खोटा। आप बताइए ना, राहुल जी तो 50 चुनाव हारे, इस हैसियत से तो उनको कहीं चुनाव में निकलना नहीं चाहिए। दूसरी बात मुझे बताइए, अब क्या पता है बीएमबी नहीं सीएपी की पॉलिटिक्स, कैप पॉलिटिक्स शुरू हुई। कैप पता है क्या है? कैप, कैप मतलब कंपेटिटिव अपीजमेंट पॉलिटिक्स। ये कैप पॉलिटिक्स जो है ना, टोपी पॉलिटिक्स, टोपी पहनाकर कैप पॉलिटिक्स करना।
कॉम्पिटिटिव
तो एक प्रकार से दिग्विजय सिंह बोलते हैं कि हिंदुत्व को गाली देना है, दूसरी ओर समाजवादी पार्टी।
यही करते रहते हैं बीजेपी के प्रवक्ता।
अच्छा चलिए समाजवादी पार्टी जी बताइए,
आ गया हिंदुत्व।
अरे ठीक है।
नगर निगम, नगर पंचायत और नगर पालिका हारे, 2022 में
अब इसके
सौरभ जी
बाईपोल
कॉम्पिटिटर कौन कौन है
सौरभ जी
हारा है।
मुझे बस इतना बता दीजिए।
हाँ,
प्रतिद्वंदी कौन कौन है इसके कैप के?
कैप में देखिए एक प्रकार से ममता बनर्जी जो है वो कहती है कि मैं सबसे ज्यादा कैप पॉलिटिक्स करूंगी, इसलिए दुधारू गाय है।
हम्म।
एक प्रकार से कांग्रेस पार्टी कहती है कि रिलीजियस रिजर्वेशन होगा, हम जो है एंटी काउ स्लॉटर लॉ हटा देंगे।
ठीक है।
फिर समाजवादी पार्टी है, समाजवादी पार्टी तो राम भक्तों पर गोलियां चलाने का उनका इतिहास रहा है, इसीलिए आज अयोध्या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, काशी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और प्रयागराज तीनों हम जीते हैं।
ठीक है। तो ये जो तीनों हमें दिख रहे हैं ये सब कैप पॉलिटिक्स वाले हैं आपके हिसाब से।
तीनों ही कैप पहनते हैं और कैप पहनाते हैं, कैप
सौरभ सौरभ जी,
ठीक है रोहन जी बोलिए, पहले आप बोलिए।
पहनना और पहनाना।
मजबूरी है भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ताओं की, क्या करें, यही बोलना है।
बोलिए। अरे पहले आप, इन्होंने रोज़गार का सारा डेटा
देखिए देखिए देखिए
कोई नहीं, कोई
बताया है, उसमें कोई गलती
देखिए, आज सौरभ
जहां सबसे ज्यादा दिया
निकाल सकते हैं तो बताइए।
जी सौरभ जी,
जलाए थे अयोध्या में, वही हार गए।
हाँ रोज़गार वाली बात पहले कीजिए।
मैं बता रहा हूं, देखिए
ठीक है।
एक, एक, रोहन एक बार
मजबूरी है,
रोहन जी
मिसको ऐड हुआ।
इनको चुप
बोले, रोहन, डॉक्टर साहब एक
जिस, जिस, जिस,
रखवाएंगे
मिनट, रोहन जी।
जिस वार्ड में, जिस वार्ड में, नहीं, नहीं, सौरभ जी,
आपके आज राज, राजनीतिक विषय। अरे मैं बोल रहा हूं, उनको चुप
डॉक्टर
जिस वार्ड, जिस
रखवाइए,
आशुतोष जी एक मिनट, मैं आ
वार्ड में सबसे
उनको चुप
रहा हूँ, एक मिनट।
ज्यादा दिया जलाए, सौरभ
रखवाइए,
आशुतोष जी एक मिनट,
जी, जिस मतलब
उनको चुप रखवाइए।
आशुतोष जी एक मिनट,
अरे
एक, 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 एक,
आशुतोष।
आप ही के साथी है,
एक चीज बताना चाहूंगा, जिस वार्ड में राम भक्तों की बात करें, जिस वार्ड में सबसे ज्यादा दिए जलाए वहां भारतीय जनता पार्टी हार गई।
देखिए सौरभ, सौरभ जी, सौरभ जी, सौरभ जी, सौरभ जी, देखिए आज जो भाजपा के प्रवक्ता है, मैं, मेरी सहानुभूति है उनके साथ, दो दिन से देख रहा हूं हार नहीं पचा पा रहे, आज भी कांग्रेस को गाली देना नहीं पचा पा रहे, बेचारे बहुत लड़े हैं, ऐसी पार्टी के लिए लड़े हैं कि जिसके पास कुछ था ही नहीं कर्नाटक में बोलने के लिए, और एक योद्धा के नाते मुझे उनके लिए मान है, पर आज सहानुभूति है, बेचारे नहीं पचा पा रहे।
अच्छा ठीक है, बोलिए रोहन जी।
आज उन्होंने काफी बात की, आंकड़े गिनवाए, ये करा है। मेरा सिर्फ ये कहना है, मैं खुशनसीब हूं कि भाजपा जैसी पार्टी के आज भी हकीकत का स्वीकार नहीं कर रही। अगर कर्नाटका में हार हुई है, उनको सहर्ष स्वीकार करना चाहिए, उनको बोलना चाहिए कि कहीं ना कहीं डिलीवरी में कमी है। मुझे बताइए सौरभ जी, जो भी उन्होंने आंकड़े गिनवाए,
हमने ईवीएम को दोष दिया।
एक सेकंड, एक सेकंड।
अगर वो आंकड़े सही होते तो साढ़े सात प्रतिशत का बेरोजगारी दर क्यों होता?
दूसरे एक मैं बीच में नहीं बोला था प्लीज।
हाँ बोले बोले बोले।
तीस लाख सरकारी जॉब आज भी खाली है, ये तो इनकी सरकार के हाथ में है। साढ़े सात प्रतिशत का बेरोजगारी, महंगाई दर जो आरबीआई का बैंड है छह प्रतिशत, उसके ऊपर महंगाई दर आज भी ऊपर है। ये आंकड़े जनता को
नहीं, गलत।
महंगाई दर तो अभी तो हमने सब
परेशान करते हैं शहजाद भाई, आपके और मेरे
फोर
जगह देखा
बोलने से
पॉइंट ये
कि
नहीं होता है, हम डिबेट में नहीं होगा जब तक जनता की बात है।
रिटेल है भाई, ये गलत आंकड़ा है भाई, ये क्या झूठ बोले जा रहे हैं?
मैं आपको नहीं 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 मैं डब्ल्यू I P की एक मिनट, एक मिनट आप सुन लीजिए, पहले बीच में मत
नहीं, महंगाई दर तो हमने देखा कई महीनों के निचले स्तर पर है इस वक्त।
होलसेल नेगेटिव में है और रिटेल फोर सिक्स के नीचे, आप क्या
बोलिए ना, एक मिनट एक मिनट, मैं आपको वही
अच्छा एक सेकंड एक सेकंड
झूठ बोल रहे हैं भाई?
एक मिनट एक मिनट, आप जो प्लीज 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 सुन लीजिए, सुन लीजिए, बीच में मत बोलिए।
हाँ
आरबीआई का जो रेंज था फोर टू सिक्स परसेंट, उस रेंज के ऊपर महंगाई जो है वो करीब 18 से 20 महीना रही है और उसी का खामियाजा भाजपा को कर्नाटका में भुगत रहा है।
रही।
40 प्रतिशत कमीशन ये हमारा नारा नहीं है, ये जनता का नारा है। करप्शन, मैंने यही कहा, बीएमबी, भ्रष्टाचार, महंगाई और आपकी बेरोजगारी, ये तीनों चीज ने आपको मारा है। समझ जाइए, अभी भी जनता की बात करिए, गोल पोस्ट मत चेंज कीजिए।
रोहन जी, मैं केवल एक सीधी सी बात आपसे पूछ रहा हूं। देखिए अभी यहां पर अभी पैनल में आपको बताया गया, एक सेकंड सर, एक सेकंड, आप कर्नाटका के चुनाव के बाद आप कह रहे हैं कि देश में लोग इतनी विषमता में जी रहे हैं।
मोदी जी को किसी ने फोर्स नहीं किया था दो, दो करोड़ रोजगार देने के लिए। बीच में मत बोल प्लीज, मेरी बात को खत्म हो जाए। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
रोहन जी एक सेकंड, यही सारी बातें अट्ठारह के अट्ठारह का साल याद कीजिए, ये उस, आज तो एक चुनाव है, उस वक्त ये चारों चुनाव हार चुके थे, चारों के चारों चुनाव हारे थे, उस वक्त भी यही सब बातें हो रही थी ना, लेकिन फिर उन्नीस में चौदह से ज्यादा बड़ी जीत लेकर के आए थे ये। अब आप कहेंगे पुलवामा, कि पुलवामा हो गया था, लेकिन
बिल्कुल मैं आपको रीजन, बहुत अच्छा सवाल पूछा, नहीं बिल्कुल नहीं सौरभ जी, देखिए मुद्दा मैं आपको यही कह रहा हूं, हमारा चैलेंज क्या है, भाजपा भावनात्मक मुद्दों पर राजनीति करने में मास्टर है, उनके लिए देश का कुछ नहीं, हिंदू मुस्लिम को बांटो, अपनी दुकान चलाओ।
हाँ
हमारा चैलेंज क्या है एज अ कांग्रेस पार्टी, क्या हम मुख्य मुद्दे पर रह सकते हैं, और इसीलिए हमारी पांच गारंटी, इसीलिए हम लोग उसको आगे लेके चले और हमारी गारंटी जीती। ये हमारा चैलेंज
एक बात
जी, नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड,
है कि अगर हम 2019 में भावनात्मक मुद्दों पर भाजपा को खेलने देने में सफल हुए, इस बार नहीं करने देंगे हम।
ऑल राइट, ठीक है, चलिए एक बार रतन शारदा जी,
कर्नाटका में
पर
ठीक है, कांग्रेस एक सेकंड, कांग्रेस पार्टी को कर्नाटक और हिमाचल के बाद ये लग रहा है कि लोगों को लोकल इश्यूज पर रखो, उनके मुद्दों पर रखो, और ये जो खासकर उनको लगता है कि हम अब लोगों का विश्वास हम पर जग गया है दोबारा, हम कहते हैं गारंटी है कांग्रेस की तो लोग यकीन करते हैं, और इसीलिए उनको ये उम्मीद है कि अब से लेकर 24 तक हाँ लोग हम पर भरोसा करेंगे।
चुनाव जो लड़े हैं ये प्रधानमंत्री लड़े हैं, मुख्यमंत्री नहीं लड़े, ये प्रधानमंत्री लड़े हैं और ये प्रधानमंत्री की हार है।
राजस्थान की गारंटी को क्या हुआ?
देखिए देखिए जो जो गारंटी है, जैसे शहजाद ने ऑलरेडी बता दिया, हिमाचल में इनको दिक्कत हो रही है पूरी करने में, आपको पंजाब में हो रही है, और इतना ही नहीं खुद इनको भी दिक्कत आने वाली, क्योंकि जैसे मैंने कहा दिवालिया होने का ये गारंटी है। दूसरी बात, भाजपा ने तो स्वीकार कर लिया बड़ी ग्रेसफुल अपनी हार, कौन कहता नहीं कहा। उसी दिन शाम को मुंबई से लेकर सभी नेताओं ने स्वीकार किया, लेकिन उन तथ्यों के ऊपर जो गलतियां उनसे हुई है उसको सुधार बीजेपी करता है। जब कांग्रेस के एंटनी ने कहा था 2014 के बाद कि आप जो पॉलिटिक्स कर रहे हैं आप हिंदुओं को एंटी हिंदू पार्टी लगते हैं, कृपया अपना पॉलिटिक्स बदलें। एंटनी को तो किसी ने सुना नहीं, यहाँ तक उनका बेटा भी छोड़ गया उनको। तो जहां पर भाजपा नए मार्ग ढूंढती है अपनी हार को जीत में बदलने के लिए, कांग्रेस वही ढोल पीटती रहती है। जो टेरर की बातें कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम की बात कर रहे हैं, आपको याद होगा उन्नीस सौ तिरानवे में एक नकली बॉम्ब स्फोट किया गया था, शरद पवार द्वारा बताया गया था, ताकि मुसलमान हिंदुओं को बैलेंस कर सकें। जब टेरर अटैक हर महीने हो रहे थे, हर त्योहार पे बाहर निकलना मुश्किल था, उस समय ये कह रहे थे कि हिंदू टेरर शुरुआत कर दो, लेबल बदल दो, अपनी गवाहियां बदल दो।
जी।
कौन सा ऐसा देश है जहां पर एक ही टेरर अटैक के ऊपर दो दो चार्जशीट चले? छब्बीस ग्यारह को आर एस एस की साजिश बता के इन्होंने हिंदुओं को बदनाम करने की कोशिश की। हिंदू मुस्लिम कर कौन रहा है? हिंदू मुस्लिम आप करते हैं, जिसका उत्तर हिंदू देता है। कर्नाटक के अंदर आपकी जीत हुई, केवल ये आपको मुसलमानों को इकट्ठा करके एक वोट मिले, और दूसरा आपने जो गारंटियां दी हैं, जो देश को दिवाली को धकेल सकता है, ये हर प्रांत में होगा।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
कांग्रेस, अरे बंगाल के अंदर
नहीं, इन्होंने कहा ये भावनात्मक
करिए।
आपकी ऑलरेडी आर्थिक
मुद्दे हैं, हम इस
आप देश की
व्यवस्था साफ है,
बार हम इस बार लोगों को लोगों को इन भावनात्मक मुद्दों पर बीजेपी को नहीं ले जाने देंगे, इमोशनल इश्यूज
बात आपको बात आ गई। अरे प्रधानमंत्री जी ने बोल के दो करोड़ का वादा किया था।
आप लेकर गए ना।
पर नहीं ले जाने देंगे बीजेपी को।
जब जब कांग्रेस ने कांग्रेस ने कहा भाजपा हम बजरंग दल को बैन करेंगे, जब उन्होंने कहा हम मुसलमानों के लिए स्पेशल स्कीम लेके आएंगे, स्पेशल हॉस्टल लाएंगे, तो भाज, भाजपा ने विकास की बात की, जो आपने शुरुआत की आपको उसका अच्छा फल मिला।
नहीं नहीं, भाजपा क्या बांट रही थी? नहीं नहीं, भाजपा जो पैसे दे रही है वो क्या है? नहीं, भाजपा क्या कर रही है?
नहीं, वो तो जीतते तो देखते हैं ना।
जनता का नहीं, बा, बा, वो रे, रेवड़िया बांटी वो क्या था?
भाजपा ने हर वादे आज तक पूरे किए हैं, आपने कहाँ वादे पूरे किए बताइए।
दो करोड़ का वादा क्या था? वो जुमले क्या थे? पंद्रह लाख क्या था?
आपके राज वो, वो था ही नहीं, वो जुमला आपने बनाया।
पंद्रह लाख क्या था? पंद्रह लाख का हो गया? आपके अकाउंट में आ गए पंद्रह लाख?
अरे जुमला था ही नहीं, उसको लाइए, वो वीडियो दिखाइए।
आपके अकाउंट में आ गए? मेरे अकाउंट में नहीं आए, मेरे अकाउंट में नहीं है, मेरे अकाउंट में तो नहीं, आपके अकाउंट में आ गया।
नहीं नहीं, आप वीडियो लाइए, आप वीडियो लाइए जहां मोदी जी ने कहा मैं आपको पंद्रह लाख दूंगा। आप झूठा, आप झूठे
दो करोड़ नौकरी, आपको
राइट,
बातें कर रहे हैं।
नौकरी मिल गई।
शहजाद बिल्कुल समय नहीं है, प्लीज
अरे बात मत कीजिए,
मैं तो मैं तो
चलिए
आप
दिल्ली
नहीं सौरभ जी,
ठीक
छोड़ चुका हूँ
यहाँ पे
सौरभ जी, शमशान
भाई।
विशेषज्ञ बन के आते हैं,
और
कब्रिस्तान
न्यूट्रल बात कीजिए,
बंगाल के अंदर, बंगाल के
रबर डांस
ये भाजपा के
डॉक्टर साहब, समय बिल्कुल नहीं है।
आर्थिक स्थिति के
बी टीम की
बहरहाल
है।
तरह बात मत कीजिए, आपको शर्म आनी
अभी तो इंतजार। चलिए, Kurukshetra
ये
बंदगी बजरंग
चाहिए।
दिक्कत है,
बली ये सब क्या बातें
में हमने बात की
कांग्रेस
होती हैं?
कर्नाटका के संदेश की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अगले लक्ष्य की और विपक्ष के विमर्श की, लेकिन सवाल कर्नाटका को लेकर अभी भी बना हुआ है, कौन होगा वहां का अगला मुख्यमंत्री।
वाला टोकता है तो उसको आप रोक नहीं सकते, कांग्रेस वाला सत्य सुनने के लिए डरता है, उसके सत्य आप रोक नहीं सकते।
जुड़ने के लिए हमारे साथ शहजाद जी, रोहन जी, कीर्ति आजाद साहब, डॉक्टर आशुतोष, रतन शारदा जी, बहुत शुक्रिया आप लोगों का।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।